हेलो एवरिवन, वेरी वेरी गूड आफटरनून, वेलकम बैक तो माई चानल, तो ये व्लॉग मैंने जो लास व्लॉग आपके साथ शेयर किया था, हम लोग शीरडी पहुच गया थे, उसी के आगे कंटिन्यू कर रहे हूँ, तो आज के व्लॉग को भी जरूर देखिएगा लाइक करिएगा, हम लोगो शीरडी के साइम बाबा के दर्शन बहुत अच्छे से हुए थे, तो अगर आप लोग भी जाना चाहते हैं, दर्शन करना चाहते हैं, तो जाएए और साइम बाबा के दर्शन करिए, अभी तक तो साइम बाबा का दर्बार बंद था, बट अब अब खुल गया है आप लोग जा सकते हैं अब यहीं पर हमारा मुबाइल जो है वो लॉकर पर रख दिया जाएगा चपलें तो उतार दी गई है हाँ यहीं पर बोल रहा है ऑद दर्शन हो गया हम लोगे चलो भाई चलो भाई चलो नए कहा परसंड चलो भाई चलो भाई कैसे हूए दर्शन आप सब के है वी आई पी दर्शन करके जी बहुत मज़ा है पील हुआ कि नहीं किया व्याइपी है? बाबा जी हमारी सुन लें जो हमने दुआ है बास पर आएंगे बच्चों को लेकर को हाँजे हाँजे अगद बाबा जी बुलाएंगे तो बाबा जी जल्दी फिर से पिर आएंगे और फिर हम लोग दर्शिन करने हैं वह स्कूल वो पालेजी स्टार्ट हो गया तो वो नहीं आ पाया अगली बार वो भी आए अगली बार वो भी आए यह की रिंग कितने की है यह वाली साई बाबा की सो गाइज हमारे दर्शन तो हो गये हैं बहुत अच्छे से और फिर हम लोग अभी यहां से वापसी के लिए निकल रहे हैं दर्शन का अंदर कुछ रिकॉर्ड तो करने ही सकती थी तो मोबाइल सबके रग लिए गये थे लॉकर में अच्छाइज अपी हम लोग आ गये हैं यहां पर प्रशाद खाने साई बाबा का रोड क्रॉस कर लिए यह बग्चोई किती है हां फिर से आगए किया आपानी पा रहे हैं वो भी यह लिए आगे से आगे आगे से आगे अगे अगे बाद के दो एगए आप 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 कि अ कि तो गाइस लोगों ने सोचा था यहां पे हम लोग साइं बाबा का प्रशाद खाएंगे बट वहां पे कुछ अभी काउंटर बंद हो गया था तो अभी हम लोग वापस जा रहे हैं इसी रेस्टरेंड में तो गाइस यहां पे मैं आपसे बाते कर रहे थी बट वर्मा जी ने आगे गाने चला रखे थे तो उसकी वैसे कॉपी राइट आ जाता तो तो मैंने यहां पे आवाज बन कर दी है और हम लोग यहां पे डिसकस कर रहे हैं कि हम लोगों ने प्रशाद खाने गए थे बट प्रशाद नहीं मिला अब हम लोग यहां पे किसी एक होटेल रेस्टरेंट में धूनेंगे तो वहां पे बैट करके लंच करेंगे और अभी यहां पे चार साड़े चार बच गये थे हम लोगों को दर्शन होगने के बाद का टाइम है यह और फिर मैं पी हु से पूछ रही थी कि आपको भूक लगी है आप क्या खाओगे ऐसे करके हम लोग यहां पे बाते करते जा रहे हैं चलिए चलते हैं अगी है और अगी प्यूफ प्यूफ खुश लग गया कैसा लग रहा है खाना खागे अच्छा लग रहा है क्या क्या खाया पनी क्या खाया प्रीघ्टी चीज मिल रहे आखिरकार पनीर और रोटी और रेबिट ने क्या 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 खाया कॉन से रेबिट ने छोटे वाले रेबिट क्या क्या करना है ब्रेक पेर रखे सिर्फ एक बार इधर कर दीए उधर एलिखा वा जाएगा वह आटमेटिक है यहां पर वरमा जी की जो चेर है वो चेंज हो गई है सिट तो कैसा लग रहा है वरमा जी आज अराम से बैटने में इस दिली खौाइश थी हैं दिली खौाइश थी इनकी कि तो शाम का टाइम है और अब संसेट हो जाएगा थोड़ी देर में ही और हम लोग यहां से निकल चुके हैं फूलाँ मस्ती में हैं बीच में रुके हमनों ने फोटोग्राफी करी बहुत मस्ती करी सब लोगों के साथ मिल करके बहुत अच्छा लगा साहीं बाबा के दर्शन बहुत अच्छे हुए सो फाइनली अब हम अपने घर को जा रहे हैं और आप लोग को यह व अब या चोड़ो तुम्ट से देखिए अब यह रुकें थोड़े स्ट करने के लिए अरू ही गाएं जो सुरत एक सुरत क्या दो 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 जाना चाहिए जो यह जो आपको आपको है बाई यह तो रिकार्डिंग हो रहा है संसेट देखो हो रहा है इसे क्या जरूरती या मन नहीं सो हम लोग यहाँ फोटोग्राफी कर रहे थे और बीच में यह एक आदमी अचानक से यहाँ पे आ गया था और हम लोग डर गये कि अचानक यह क्यों आ गया मतलब उसका इंटेंशन हम लोग को पता नहीं चल रहा था वो आया और खड़ा हो गया हम लोगों के यहीं जहां पर हम लोग फोटोग्राफी कर रहे थे और ऐसा लग रहा था तो अभी 7.40 हो चुका है और रात हो गया है दिकात हो गई एक दम अंधेरा और हमारे प्यार इसी पहू साई बापा बनी थी लेकिन हो प्यार इसी चोटी सी बापा बनी हुए है तो चलिए गाईज अंधेरा हो चुका है हम लोग घर पहुच गये थे और उसके बाद मैंने कुछ भी रिकॉर्ड नहीं किया था क्योंकि काफी थकान हो गई थी बीच में हम लोग ने डिनर कर लिया था उसके बाद ही घर गए थे और अब कल के व्लॉग में मिलती हूँ आप से एक अच्छे से बढ़िया बहतरी व्लॉग के साथ अब तक लिए टेक कियर बाई बाई बैं गुड नाइट व्लॉग अच्छा लगा हो तो लाइक जरूर करिएगा